हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं अच्छे होंगे। तो आज के वीडियो में अपन पढ़ने वाले हैं V.Most imporant Ques. इस सीरीज में अपन वही क्वेश्चन कवर कर रहे हैं जो एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण। और इस सीरीज का ये थर्ड वीडियो है, उससे पहले पार्ट वन और टू अपन पढ़ चुके हैं। अगर नहीं पढ़ा आपने तो नीचे लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ से जाकर के विजिट कर सकते हैं। ठीक है, तो देखते हैं हमारा यहाँ पे क्वेश्चन है संस्कृतिकरण। तो ये V.Most imporant Ques. है। हमने पहले भी कहा अपन वही क्वेश्चन पढ़ेंगे जो कि एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण है, क्योंकि आपका समय बहुत ही कीमती है, उसे बर्बाद नहीं करेंगे। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन आपको एग्जाम में इस तरह से मिलेगा, संस्कृतिकरण से आप क्या समझते हैं। ठीक है, मैंने यहाँ पे हेडिंग बना के लिखा है, आपको भी हेडिंग बना करके लिख देना है। क्वेश्चन तो आपको एग्जाम में बिल्कुल नोट नहीं करने हैं, ठीक है, जिससे आपकी समय की बचत हो जाएगी। ठीक है, संस्कृतिकरण, संस्कृतिकरण एक ऐसी प्रक्रिया है का नाम है। संस्कृतिकरण एक ऐसी प्रक्रिया का नाम है जिसके द्वारा निम्न जाति, निम्न जाति जानते हो, निम्न जाति है ना, तो जातियों के अंतर्गत क्या रखा है हमने, ऊंची नीची जातियां बना रखी हैं। तो निम्न जाति वाले लोग क्या करेंगे, ऊंची जाति वालों के रीति रिवाज को अपना लेंगे, है ना। तो इसी को हम, इसी प्रक्रिया को संस्कृतिकरण के नाम से जानते हैं। यानी कि जो निम्न जाति यानी कि नीची जाति वाले व्यक्ति ऊंची जाति वाले व्यक्तियों की और मतलब रीति रिवाजों को अपना लें। ठीक है, चलो यहाँ पे लिखा है सीधे, जिसके द्वारा निम्न जाति का सदस्य या लोग किसी उच्च जाति की धार्मिक क्रियाओं, है ना, धार्मिक क्रियाओं को अपनाकर या रीति रिवाजों को अपनाकर अपनी सामाजिक स्थिति को ऊंचा करने का प्रयास करते हैं। कहने का मतलब है निम्न जाति का सदस्य है या लोग हैं, वे ऊंची जाति वाले व्यक्तियों की धार्मिक क्रियाओं को, रीति रिवाजों को अपनाकर अपनी स्थिति, सामाजिक स्थिति को ऊपर उठाने का प्रयास करेंगे। ठीक है, ये प्रघटना बहुत पुरानी है, यहाँ तक कि आज़ादी के समय से पहले अपनाई जाती रही है। यहाँ पर रही शब्द है। ठीक है, तो आज़ादी मिली नहीं थी, उससे पहले से लोग इस प्रक्रिया को अपना रहे थे, है ना। हमने भी, यानी कि ऊंची जाति वाले लोगों ने भी अपनी स्थिति में और सुधार के लिए पश्चिमीकरण यानी कि पश्चिमी के देशों से कुछ रीति रिवाज सीख लिए हैं, है ना। तो हर व्यक्ति क्या चाहता है, अपनी सामाजिक स्थिति को ऊपर उठाना, ऊंचा उठाना, उन्नति करना चाहता है, है ना। तो इसी प्रक्रिया को हम संस्कृतिकरण कहते हैं। तो आपको समझ में आ गया होगा, अगर समझ में नहीं आ रहा है ना तो कमेंट करके बता सकते हैं। ठीक है, हर चीज़ का आपका सोल्यूशन देने के लिए मैं खड़ा हूँ यहाँ पे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ठीक है, क्योंकि हंड्रेड परसेंट नंबर दिलाने का, है ना, हमने मतलब बीड़ा उठाया है, तो पूरा भरपूर मेहनत करेंगे आपके साथ। ठीक है, लगे रहिएगा। लेकिन आज के समय इसका प्रसार कुछ अधिक हो गया है। किस चीज़ का? संस्कृतिकरण का। हर व्यक्ति अपनी स्थिति को ऊपर उठाने में लगा हुआ है, है ना, क्योंकि हर व्यक्ति यही चाहता है कि समाज में हर व्यक्ति उसके लिए सम्मान दे। सम्मान कब देगा? जब वो अपनी समाज में स्थिति को ऊपर उठा ले, रीति रिवाजों को अपना ले, ठीक है। तो बहुत सारे रीति रिवाज पुराने समय के रीति रिवाजों में आज के समय के रीति रिवाजों में बहुत ज़्यादा अंतर आ चुका है, ठीक है। तो पद्धतियाँ बदली हैं, ठीक है। क्षेत्रवाद क्या होता है, क्वेश्चन ऐसे भी पूछा जाता है। ये अगला क्वेश्चन है, मैंने हेडिंग बना के लिखा है। क्षेत्रवाद से आप क्या समझते हैं, क्षेत्रवाद किसे कहते हैं, इस तरह का आपसे अगर क्वेश्चन पूछा जाए तो आपको यही लिखना है, आपको लिखना है एग्जाम में हेडिंग बना करके, ठीक है। तो क्षेत्रवाद को जानने से पहले हम एक बात और बता दें, हमारा एप्लीकेशन आ चुका है bharatsiir lectures, वहाँ पर हम कंप्लीट कोर्स दे रहे हैं, पाँच प्लस मॉडल पेपर दे रहे हैं, ठीक है। पाँच प्लस मॉडल पेपर के अंतर्गत हमने सारे महत्वपूर्ण क्वेश्चन को कवर किया है, प्लस चैप्टर वाइज वीडियोज दे रहे हैं, उनकी पीडीएफ भी दे रहे हैं, ठीक है। तो सारे संभावित प्रश्नों के उत्तर दे रहे हैं। हालांकि हर चैप्टर में सारे क्वेश्चन महत्वपूर्ण नहीं होते हैं, ये बात आप भी जानते हैं, है ना। लेकिन आप अभी तक क्या कर रहे हैं, सारे क्वेश्चन पढ़े जा रहे हैं, जो इम्पोर्टेंट हैं या नहीं हैं। एक तरफ से पढ़ने से क्या हो रहा है, आपका समय बहुत ज़्यादा बर्बाद हो रहा है। या तो आप लगातार शुरू से मेहनत करते आ रहे हैं, आपके पास इतना समय है कि सारे क्वेश्चन पढ़ करके रट करके लिख पा रहे एग्जाम में, तो तो ठीक है। लेकिन आपकी तैयारी बहुत अच्छी नहीं हो पा रही है और आप चाहते हैं कि हमें वही क्वेश्चन मिल जाएँ जो एग्जाम में आए, ठीक है। पता है board exam में सात प्रकार का पेपर बनता है, तो सातों साइड में जो क्वेश्चन आएंगे ना, वो क्वेश्चन सारे हमने कहाँ कवर करवा दिए हैं अपनी एप्लीकेशन पर, यानी कि हमारा जो ऐप है bharatsiir lectures, उस पर हमने पूरा कोर्स कंप्लीट करवा दिया है, ठीक है। और वहाँ पर लगातार वीडियोज आ रहे हैं, वही वीडियो क्वेश्चन दे रहे हैं वहाँ पे जो एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण हैं। और खासकर हर चैप्टर के एक चैप्टर में चार पाँच सात जितने भी क्वेश्चन महत्वपूर्ण हैं उन्हें कवर करा रहे हैं, उनकी पीडीएफ फाइल भी दे रहे हैं वहाँ पे। तो करना क्या है आपको, bharatsiir lectures जो हाँ, मतलब एप्लीकेशन है वो प्ले स्टोर पे जाना है आपको, वहाँ पे टाइप करेंगे हम bharatsiir lectures या बोल देंगे तो वहाँ पर हमारा इस तरह का लोगो दिखेगा, इसे आपको डाउनलोड कर लेना है और वहाँ पे जाकर के samajshastra का कंप्लीट कोर्स को ज्वाइन कर लेना है, जिससे क्या होगा आपका एग्जाम में टॉप करने से आपको कोई नहीं रोक सकता, क्योंकि वहाँ पर आपके समय की बहुत ज़्यादा बचत हो जाएगी। दूसरी बात है आपको सरल भाषा में उनके आंसर मिल जाएंगे, क्योंकि किताब में क्या होता है बहुत कठिन शब्द होते हैं और आपको याद करने में दिक्कत होती है। यहाँ पे मैं पढ़ा रहा हूँ, ये चीज़ें सरल लग रही होंगी, आपने एक बार बुक से पढ़ के देख लिया होगा, वहाँ पर मतलब आपको कठिन लग रही हैं। क्यों लग रही हैं? क्योंकि किताबी भाषा थोड़ी सी कठिन होती है, है ना। तो यहाँ पे मैं साथ साथ याद करवा रहा हूँ क्वेश्चन को। तो अगर आपकी तैयारी बहुत अच्छी अभी तक नहीं हो पाई है तो ज़रूर से bharatsiir lectures हाँ मतलब प्ले स्टोर पे जा कर के ऐप एप्लीकेशन जो है हमारी उसे डाउनलोड करके कोर्स को ज्वाइन कर लें, ठीक है। ये सुनहरा मौका बार बार नहीं आता है। और हाँ, अभी तक 299 में चल रहा था हमारा कोर्स, लेकिन अब 50% ऑफ कर दिया है, मात्र एक सौ उनचास रुपये में सारी चीज़ें वहाँ पे आपको उपलब्ध हो जा रही हैं, ठीक है। लेकिन आप अपनी तैयारी में चार चांद लगाना चाहते हैं तो जा कर के ज्वाइन कर सकते हैं, वरना हम फ्री में यहाँ पे पढ़ा ही रहे हैं। लेकिन यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें मिस हो सकती हैं, क्योंकि वहाँ पे 5 मॉडल पेपर मिल रहे हैं जिन्हें हमने सॉल्व कराया है, फिर संभावित प्रश्न मिल रहे हैं, फिर फास्ट रिवीजन के भी वीडियोज आपको मिल जा रहे हैं, ठीक है। तो तैयारी वहाँ पे बिंदास चल रही है एकदम से, ठीक है। चलो शुरुआत करते हैं। क्षेत्रवाद। क्षेत्रवाद एक विशेष क्षेत्रीय पहचान के लिए विचारधारा है। क्षेत्रवाद का मतलब जानते हो, हर जगह छोटे-छोटे क्षेत्र पाए जाते हैं भाषा के आधार पर, जातिगत भी क्षेत्र पर। जैसे किसी क्षेत्र में किसी जाति का बोलबाला ज़्यादा है तो उस जाति का क्षेत्र हो गया, या किसी धर्म, विशेष धर्म के लोग रह रहे हैं तो उनका क्षेत्र हो गया, या विशेष भाषा बोलने वाले लोग रह रहे हैं तो उन लोगों का ये क्षेत्र हो गया, तो उसी को बोलते हैं हम क्षेत्रवाद, ठीक है। क्षेत्रवाद एक विशेष क्षेत्रीय पहचान के लिए विचारधारा है जो भौगोलिक क्षेत्र के अलावा, यहाँ पे लिखा भी है, भाषा तथा विशेषताओं पर आधारित होती है। किस पर आधारित होती है? भाषाओं पर आधारित हो सकती है कि मान लीजिए इस क्षेत्र में हिंदी बो-, भाषा बोलने वाले लोग हैं, यहाँ पे तमिल भाषा बोलने वाले लोग हैं, यहाँ पे मराठी भाषा लो-, बोलने वाले लोग हैं, तो उनका क्षेत्र हो गया, ये मराठियों का क्षेत्र हो गया, ये हिंदी भाषियों का क्षेत्र हो गया, ये गुजरातियों का क्षेत्र हो गया, पंजाबियों का क्षेत्र हो गया, है ना। तो इसे बोलते हैं क्षेत्रवाद। और क्षेत्र के नाम से यानी कि पूरा भूमि का ये भाग, मतलब उनकी पहचान हो गई भाषा के आधार पर, तो उनकी कुछ ना कुछ स्पेशल विशेषताएं हैं, उसी को हम क्षेत्रवाद का नाम दे देते हैं, ठीक है। भारत जैसे देश में क्षेत्र के पाए जाने के कारण यहाँ की भाषाओं, जनजातियों और धर्मों में अनेकता मिलती है, है ना। अनेकता मतलब बहुत सारे धर्म हैं, जातियाँ हैं, भाषाएं हैं, रीति रिवाज हैं, तो अलग-अलग क्षेत्र पाए जाते हैं, ठीक है। तो I hope क्षेत्रवाद को आप समझ गए होंगे, ठीक है। और अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अगर मज़ा आ रहा है पढ़ने में तो कमेंट करके बताइए कि हाँ वास्तव में मज़ा आ रहा है। एप्लीकेशन पे भी ऐसा ही मज़ा आने वाला है और सिर्फ वहाँ पे बकवास तो पढ़ेंगे नहीं, है ना। बहुत कम समय में आपका पूरा कोर्स कंप्लीट करा जा रहा है, ठीक है। अब देखेंगे अगला V.Most imporant Ques., ठीक है। तो हमारा यहाँ पे ये क्वेश्चन है, दलित शब्द का क्या अर्थ है। इस तरह से क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा, तो मैंने सिर्फ हेडिंग बना के यहाँ पर लिखा है, ठीक है। दलित शब्द का अर्थ, दलित भूतपूर्व समुदायों और उनके नेताओं द्वारा गढ़ा हुआ शब्द है, ठीक है, जो इन सभी समूहों का उल्लेख करने के लिए अब आमतौर पर स्वीकार कर लिया गया है, ठीक है। तो दलित शब्द खासकर निम्न जातियों के लिए प्रयोग किया जाने वाला शब्द है और ये शब्द इनके नेताओं के द्वारा गढ़ा गया है, ठीक है।
भारतीय भाषाओं में दलित शब्द का आरक्षित अर्थ है पैरों से कुचला हुआ या दबा हुआ या सताया हुआ, ठीक है। तो इस तरह का मतलब दबा हुआ या कुचला हुआ, इस तरह का मतलब इसका अर्थ होता है, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा है दलित शब्द का अर्थ पैरों से कुचला हुआ। यह शब्द ना तो डॉक्टर अंबेडकर जी द्वारा गढ़ा गया था, लेकिन दलित, दलितों को यहाँ पे है सशक्त बनाने के लिए आंदोलन उनके द्वारा चलाया गया था। तो दलितों, दलित लोगों के लिए सशक्त बनाने के लिए अंबेडकर के द्वारा, यानी कि जो बाबा साहब अंबेडकर जी थे उनके द्वारा आंदोलन चलाया गया था दलितों को सशक्त बनाने के लिए, मजबूत बनाने के लिए, ठीक है, उनका हक सम्मान दिलाने के लिए। 1970 के दशक में मुंबई में हुए जातीय दंगों के दौरान इस शब्द का प्रयोग बहुत व्यापक रूप से किया गया। व्यापक का मतलब बड़े स्तर पर किया गया था, ठीक है। और, अ, ज्योतिबा फूले जी ने भी इस शब्द का प्रयोग किया था, ठीक है। अगला हमारा क्वेश्चन है उदारीकरण। उदारीकरण से आप क्या समझते हैं, इस तरह से क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा। मैंने यहाँ पर हेडिंग बनाकर लिखा है, ठीक है। तो I hope इतना तो आप समझते ही हैं, ठीक है। तो एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके द्वारा कानून को अधिक उदार व सरल बना दिया जाता है। तो उदारीकरण का मतलब होता है कानून को सरल बना देना, ठीक है। जैसे कि व्यापार करने के लिए कानून सरल बना दिया जाए तो फैक्ट्री कारखाने लगाने में लोगों को दिक्कत नहीं आएगी, लाइसेंस लेने में दिक्कत नहीं आएगी, है ना। तो कानून को सरल बना देने की प्रक्रिया को ही हम क्या बोलते हैं, उदारीकरण बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा भी है एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके द्वारा कानून को अधिक उदार व सरल बना दिया जाता है। भारतीय अर्थव्यवस्था का 1980 के दशक में भूमंडलीकरण प्राथमिक तौर पर उदारीकरण की ही नीति की वजह से हुआ। अच्छा, भूमंडलीकरण क्या होता है, यानी कि भूमंडलीकरण का मतलब होता है पूरे विश्व का की जो अर्थव्यवस्था है ना आपस में जुड़ी होना, भूमंडलीकरण कहलाता है। आज के समय में सभी देश एक दूसरे से व्यापार कर रहे हैं, तो मतलब वो भूमंडलीकरण से जुड़ गए हैं, यानी कि उनके व्यापारिक संबंध है, ठीक है। और किसी किसी के तो मित्र भी हैं विदेशों में, है ना, फेसबुक इंस्टाग्राम पे मित्र बन जाते हैं लोगों के विदेशों में। तो पूरा विश्व आपस में मतलब जुड़ गया है, भूमंडलीकृत हो गया है। तो ये भी उदारीकरण की ही then है, मतलब कानूनों को सरल बना दिया गया, तभी तो हम एक दूसरे देश से व्यापार कर पा रहे हैं, ठीक है। अच्छा, इसमें आर्थिक नियंत्रण को सरकार द्वारा कम या ख़त्म कर दिया जाता है, यानी कि जो आर्थिक नियंत्रण है सरकार के द्वारा कंट्रोल है उन्हें हटा दिया जाता है या कम कर दिया जाता है। उसी प्रक्रिया को हम उदारीकरण के नाम से जानते हैं। तो I hope आप ये भी क्वेश्चन समझ गए होंगे, ठीक है। और वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही bharatsiir lectures को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और क्या करना।